सब्सक्राइब कर लिए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लिए और अलोटिफिकेशन पर क्लिक करके बेल आकन को ज़रूर दबा ले ताकि मीटनाई से रिलेटेड जो भी आपको अपडेट्स चाहिए इंफिमेशन चाहिए सारे टाइम आपको मिलते हम लोग क्विक अंबॉक्सिंग और एक फर्स्ट इंप्रेशन बताएंगे कि मीटनाई कैसा है कैसा प्राइस को जस्टिफाई करता या नहीं करता है क्या-क्या सारी चीज़े इसके अंदर मिलती है तो चलिए यहां पे ख्विक्ली अन्बॉक्सिंग कर लें तो अन्बॉक्सिंग के साथ यहां पे आपको बता दो कि फ्रेंट में 108 मेगापिक्सल अल्ट्रा क्लियर कैमरा मेड इन इंडिया 5G कॉलकॉम स्नप्रेगन 750G लिखा गया है पीछे की तरफ यहां पे 108 मेगापिक्सल AI रियर कैमरा विथ EIS 16 मेगापिक्सल का फ्रेंट कैमरा वहीं बात करें तो कॉलकॉम स्नप्रेगन का 750G जो की 8 नैनो मीटर पे हार 5G प्रोसेसर है 120 हर्ट्स का यहां पे इंटेलिजेंट अडेप्टिव सिंक डिस्प्ले मिलेगा और इस्प्ले साइज है 6.67 इंचेज का FHD.notch.display के साथ बैटरी यहां मिल जाएगी 4820 mAh की बैटरी और 33 वाट का फास्ट चार्जर इंसाइड दी बॉक्स मिलेगा जो की काफी अच्छी चीज है UFS 2.2 प्लस LPDDR4X का यहां सपोर्ट dual speakers, 360 degree ambient light sensor जो की काफी अच्छी चीज है साथी साथ 108 megapixel का wide angle camera 8 megapixel ultra wide बागी 2-2 megapixel की camera है उसके बारे में बात नहीं करेंगे Corning Gorilla Glass 5 का यहां पर protection मिल जाता है front और back में वहीं बात करें तो IR blaster और ultra responsive Z axis haptic motor आपको मिल जाता है box के अंदर अगर बात करें तो यहां पर आफट सबसे पहले यहां पर सामने आपको एक box दिखता है इसके अंदर कुछ user manuals और back covers है वहीं आपको mobile और data cable यहां पर type C वाला और उसके साथ आपको मिल जाता है यहां पर आपका 33 watt का यहां पर charger अब बात कर लें यहां फोन के first display and first look के बारे में तो first look के अगर हम बात करें तो फोन काफी अच्छा लगने वाला है क्योंकि इस तरह के colors बहुत rarely हमने me या redmi या Xiaomi के phones में देखें अभी यह trend चल रहा है तो gradient color काफी तगड़ा लगने वाला है मुझे काफी अच्छा लग रहा है frosted सा color है तो जिसकी वज़े से काफी बढ़िया ही आपको लगने वाला कुछ हट करके है वहीं camera का bump यहां बोलेंगे थोड़ा सा उपर है but it's okay चार camera मुझे भी पी समझ में नहीं आता है तीन camera भी दे it's okay बट दो megapixel की जगह यहां पर companies को upgrade करना चाहिए minimum 5 megapixel यहां ज़रूरी है आज के time पे आप क्या सोचते हैं comment में ज़रूर बताइएगा फोन के overall specs और उपर के अगर हम overlook के बात करें तो power button में आपको यहां पर मिल जाता fingerprint scanner साथी साथ यहां पर volume up and down यहां पर keys मिल जाता है उपर की तरफ IR blaster secondary noise cancellation hybrid sim slot मिलता है तो दो sim card या फिर एक sim card और memory card का इस्तिमाल कर सकते हैं नीचे के तरफ आपको type c वाला charging port, mic और 3.5 mm jack और speaker grill दिखता है यहां पर पहली चीज़ अगर बताओ तो फिर phone काफी दिखने के बाद मतलब first time जब मैंने इसको दिया हाथ में तो मुझे काफी अच्छा in hand feel लगा जो कि समय के साथ Xiaomi Redmi यहां पर improvement कर रहा अपने devices में और यह बहुत अच्छी चीज़ है अब बात कर लेते हैं यहां पर कि आपको यहां जब storage की बात आती थी storage 128 GB के अंदर है और 18 GB लगबग यहां पर used मिलता है 110 GB लगबग आपको यहां पर खाली मिलेगा जो की काफी impressive है और वहीं बात करो तो फिर यहां यह MIUI 12 पर चलता है कुछ-कुछ चीज़े यहां पर अलग-अलग तरीके से डाइलर आपको Google वाला डाइलर मिल जाएगा लेकिन अगर हम UI की बात करें तो वहां पर आपको मिल जाएगा वही MIUI 12 प्लस यहां पर कॉल रेकॉर्डिंग दिया गी है लेकिन गूगल का डाइलर है तो इसकी वज़ए सा आप समझ सकते हैं कि Google हमेशा बता देता है कि आप कॉल रेकॉर्ड कर रहे हैं तो वह Google बोलेगा कि इसमें वह या कॉल इस बींग रेकॉर्डेड जो भी है वह बता दिया जाएगा ऐसासाथ मुझे कची चीज लगी कि समें नॉटिफिकेशन लाइट है इसमें आपको मिलता है बट नॉटिफिकेशन लाइट यह ऐसी स्पीकर ग्रेल में मिलता है यापको ना के बराबर दिखेगा ही नहीं, but anyways, it's okay, कोई दिक्कत वाली बात ने, ऐसे भी आदत हो चुकी हम लोगों को, बिना notification light के phone को इस्तमाल करने की, phone का first impression मुझे काफी बढ़ियां लगा, display की quality मुझे काफी अच्छी लगी, काफी impressive है, कुछ भी ऐसा नहीं है कि display में compromise किया गया, display की quality काफी अच्छी है, काफी decent है यहाँ पर display की quality, मुझे बढ़ियां लगा, और यहाँ पर viewing angles की बात करें, या फिर अगर वीडियो की बात करें, वीडियो अगर काफी crisp and clear दिखते हैं, साथी साथ मैं बात करूँ लूँ, इसका सबसे जो most important 108MP camera, उससे यहाँ पर मैंने के photos, images मैंने click किये हैं, उसको आप check out कर लीजे, यहाँ पर आपको difference नजर आएगा, एक normal camera से 108MP में जब आप switch कीजिएगा, तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा difference आएगा, आपको 108MP में जब आप zoom कीजिएगा, तो वहाँ पर आपको clarity अगर हम बात करें, तो काफी अच्छा आपको देखने को मिलने वाला है, दूर की चीज़ों को आप असानी से अगर click करते हैं, पढ़ सकते हैं, तो साफ साफ अगर एक लाइन में बोलूँ, तो फिर यहाँ पर detailing मिलती है, आपको जो की detailing काफी बढ़िया है, front camera के अगर हम बात करें, तो front camera से उतना ज्यादा impressed नहीं हुम है, front camera ठीक है, but I think यह आने वाले time के साथ, software updates के साथ यहाँ पर improvement किया जाना चाहिए, शायमी की तरफ से, अब reason भी है इसके पीछे क्योंकि aperture यहाँ पर ज्यादा मिलता है, इसकी वजह से यहाँ पर camera में ज्यादा improvement की तो उमीद नहीं कर सकते हैं, but हाँ, अच्छे light conditions में आपका यहाँ पर काम बन जाएगा, video recordings वगरा सब कुछ तगड़ा यहाँ पर कर सकते हैं, phone यहाँ पर performance में अगर मैं ब promising लग रहा है, काफी बढ़ यहाँ रगला है, long term भी मिलेगा, review आपको tips and tricks भी मिलेंगे, कुछ और camera के साथ मिलेंगे, यहाँ पर comparisons, और अगर मैं बात करूँ यहाँ पर, तो यहाँ इसका वजन है 220 gram, अब OnePlus Nord भी मेरे पास पढ़ा हुआ है, तो OnePlus Nord की अगर मैं वजन बताऊ यह 195 gram है, but है, सीदी सी चीज है कि 195 gram है, तो इसकी battery भी थोड़ी कम है, इसकी battery ज्यादा है, इसका display ज्यादा बड़ा है, एक चीज थोड़ा बहुत यहाँ पर, इसमें missing सा है, वो है कि इसमें AMOLED display नहीं मिलता है, but AMOLED display अगर मैं बात करूँ तो फिर अगर AMOLED display इस price point पर आप उम्मीद भी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर Moto G 5G भी available है, वो भी यहाँ पर आपको AMOLED नहीं दे रहा है, बाकि Moto G 5G से अगर compare करते हैं, तो design, build, quality, सभी चीज़ों में far better है, Mi 10i, Moto G 5G से तो लाख गुना बढ़िया है, यहाँ पर, अब यहीं पर अगर हम बात करते हैं, AMOLED पॉसिबल नहीं है, क्योंकि अगर AMOLED आएगा, तो बढ़ेगी और बढ़ेगी बढ़ेगी, 5G प्रोसेसर सस्ता इतना भी नहीं है, कि यहाँ पर 24,000 या 22,000 या 20,000 की pricing में आपको AMOLED दे दिया जाए, हाँ, Mediatek Dimensity अगर 800 series वाल आएगा यहाँ पर chipset, तो उसमें chances हो सकते हैं, लेकिन वो भी phone आपको 18,000, 19,000 के आसपास ही मिलेगा, तो मान के चलिए गुमा फिरा करके वहीं पर आप खड़े हो जाते हैं, तो technically first impression इस phone का का काफी बढ़िया, मुझ जरूर बताए, वीडियो कैसा लगाया है, कमेंट करके बताए, वीडियो पसंद आया है, तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, और चैनल पर नहीं है, तो बिना सब्सक्राइब की मज़ेगा, क्योंकि मैं ऐसे मज़ेदार वीडियोज लाते रहते हैं, तो ऐसे प्यार देते और बोलते रहिए, जय हिंद, खंदे मातरम,